Friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं कि अपने किए हुए लॉसेस को हम कैसे रिकवर कर सकते हैं। तो थोड़ा सा साइकोलॉजी बेसिस पर समझेंगे, फिर मैं आपको पूरा सेटअप एक्सप्लेन करूंगा और जो एक्चुअल में ट्रेडिंग सेटअप होगा, स्ट्रेटजी होगा, वो भी मैं शेयर करूंगा कि कैसे हम किस स्ट्रेटजी पर काम कर सकते हैं, क्या रिस्क रिवॉर्ड हमें फॉलो करना चाहिए। पहले ओवरऑल अगर हम समझें तो अगर आपने लॉसेस किए हैं तो डेफिनेटली इसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होगा। तो सबसे पहले हमें रीज़न फाइंड आउट करना है कि हमने किस रीज़न से मिस्टेक की है अपनी, या जो भी गलतियां हैं हमने क्या की हैं। क्योंकि सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है, अगर हम गलतियों को छोड़कर आगे बढ़ना चाहेंगे तो वो डेफिनेटली नहीं हो सकता है, क्योंकि वो आप रिपीट करने वाले हैं। तो आपका जो बेस होगा वो वही होगा जो आपने लॉसेस किए हैं कि ये चीज़ें हमें रिपीट नहीं करनी है। अगर वो एक बार हम कट कर लेते हैं तो ऑटोमेटिक हमारे 50% 70% लॉसेस कट हो जाते हैं। ठीक है, तो पहले जो हमारी बीमारी है वो हमें समझना है, देन उसके अकॉर्डिंग हमें मेडिसिन लेनी है। अगर आपको कहीं पेन हो रहा है और उसके अगेंस्ट में अगर आप कोई फीवर का अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं, लाइक अगर आपको डायबिटीज़ है, आप बीपी की अगर मेडिसिन ले रहे हैं, तो इससे आपका कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। आपका डोज सेम रहेगा, जो आप पावर ले रहे हैं मेडिसिन का वो सेम है, पैसे भी आपके जा रहे हैं, टाइम भी आपका जा रहा है, बट आपके बॉडी को बेनिफिट नहीं मिल रहा है। रीजन, आपको बीपी था और आप ट्राई कर रहे हैं मेडिसिन डायबिटीज का, ठीक है, इस टाइप से। तो सेम चीज मार्केट में भी अप्लाई होती है कि आपने जो गलतियां की हैं अगर आप उससे नहीं सीख रहे हैं देन वो लॉसेस आपको फिर से आने वाला है और इससे आपका कोई बेनिफिट नहीं होगा। ठीक है, तो आप कितना भी प्लानिंग करके चलेंगे, गलतियां रिपीट करते रहेंगे तो प्रॉफिट नहीं बनेगा। तो ट्राई करना है कि हम सेम मिस्टेक्स को रिपीट ना करें। तो सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है कि हमने लॉसेस क्यों किया था। जैसे सपोज आपने किसी के टिप्स पर ट्रेड किया है इसलिए आपके लॉसेस हैं, आपने किसी और का एनालिसिस फॉलो किया था इसलिए आपके लॉसेस हैं, आपने मनी मैनेजमेंट फॉलो नहीं किया था इसलिए आपके लॉसेस हैं, या इसके अलावा कुछ और रीजंस हैं जिसके रीजन से आपके लॉसेस हो सकते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्रेडिंग में जब आप एक ट्रेड लेने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर सारी चीज़ें फिक्स नहीं होती हैं, मतलब ऑलमोस्ट कुछ भी फिक्स नहीं है। अगर आप नॉर्मली जाएंगे ट्रेड करने के लिए तो ना आपका स्ट्राइक प्राइस फिक्स है कि किस में ट्रेड करना है, ना आपका कैपिटल फिक्स हुआ कि आपको कितना ट्रेड करना है, ना आपका रिस्क है वहां पर कि कितना आपको रिस्क लेना है, ना ही आपका टारगेट फिक्स है वहां पर, ना ही आपका इंडेक्स में ट्रेड प्लान फिक्स है कि आपको किस इंडेक्स में ट्रेड करना है, ना ही आपका सेटअप फिक्स है। ये सारी चीजें अगर आप एक मोमेंटम में एक टाइम में अगर आप एडजस्ट करना करने के लिए प्लान करेंगे या एक ही टाइम में आप इन सब चीज़ों पर सोचेंगे वहां पर कि मुझे ये सब अभी करना है, तो डेफिनेटली आप लॉसेस करके ही निकलेंगे वहां पर, क्योंकि एक मिनट के अंदर जब आपको डिसीजन लेने हैं तो ये सारे डिसीजन आपके परफेक्ट वहां पर नहीं हो सकते हैं। तो सबसे पहले काम है हमारा, हमने जो मिस्टेक की है वो हमें आइडेंटिफाई करना है, उनको नोट डाउन करना है और हमें एक चीज़ रिटर्न करनी है वहां पर कि ये चीज़ हम रिपीट नहीं करेंगे, ये गलतियां हम रिपीट नहीं करेंगे।
सेकंड ये है, आप किसी की ट्रेड या एनालिसिस फॉलो कर रहे हैं तो वहाँ पर एक पॉइंट आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। आप डेफिनेटली एनालिसिस देखिए, आप टिप्स भी अगर लेना चाहें आप लीजिए, लेकिन एक पॉइंट समझना है कि सामने वाला अगर आपको टिप्स या एनालिसिस दे रहा है तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट टाइम नहीं, लेकिन सेवेंटी एट्टी परसेंट टाइम ये आपको जरूर मिलेगा वहाँ पर कि अगर सामने वाले को, सामने वाले ने आपको एंट्री बताया है तो उसने आपको स्टॉप लॉस भी दिया है। टारगेट तो ठीक है वो दिया ही है, बट स्टॉप लॉस भी दिया है। हम सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, हम स्टॉप लॉस को अवॉइड करते हैं। किसी ने अगर हमें एंट्री दिया तो हम डायरेक्टली एंट्री पर फोकस करते हैं और टारगेट पर फोकस करते हैं, बट आपका मेन फोकस स्टॉप लॉस पर होना चाहिए कि स्टॉप लॉस कहाँ है, क्योंकि इसी से आपका रिस्क डिफाइन होगा। जब आपको रिस्क पता होगा तब आप ये कैलकुलेट कर सकते हैं क्या प्रॉफिट हमारे रिस्क के अकॉर्डिंग है, और अगर दोनों चीजें आपके अकॉर्डिंग है तब आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो अगर एक हज़ार रुपये का रिस्क है एक ट्रेड में तो आपका क्वांटिटी भी सेट ऑटोमेटिक हो जाएगा कि आप इतनी ही क्वांटिटी ले सकते हैं। देन आपका उससे कैपिटल फिक्स हो गया, उससे आपका यहाँ पर रिस्क भी फिक्स हो गया। जब रिस्क फिक्स हुआ तो उसके अकॉर्डिंग आपका टारगेट भी फिक्स है पहले से, तो आपको ये चीज़ भी पहले से पता है। और जैसे ही आपको ट्रेड मिला तो आपका इंडेक्स और उसके ऊपर का सेटअप फिक्स हो गया। तो आप देखें इस सर्कल में पूरी चीज़ें फिक्स हो जाती हैं। तो सिर्फ एक चीज़ फिक्स होना कि आपका स्टॉप लॉस कितना होगा, उसके अकॉर्डिंग आपकी सारी चीज़ें ऑटोमेटिक फिक्स होती हुई चली जाएँगी। तो जो कहते हैं कि आपको स्टॉप लॉस पता होना चाहिए, उसका मेन रीजन ये है कि जैसे ही एक बार आपने अपना रिस्क को फिक्स किया, आपकी सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आप देखें इस सर्कल में ऑटोमेटिक फिक्स होती हुई चली जाएँगी। सिर्फ सेम टाइम में आपको वहां पर एक ट्रेड सेटअप बनाना है, ठीक है। अब आते हैं नॉर्मल पॉइंट्स पर कि क्या-क्या चीज़ें हमें करनी है। तो सबसे पहले ट्रेडिंग में अगर आपको लॉसेस रिकवर करना है तो आपको एक चीज़ समझना है कि लॉस रिकवरी जैसा मार्केट में कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। आप कोई इंस्ट्रूमेंट तो है नहीं अलग से जिसमें आप लॉस रिकवर कर लेंगे। लॉस रिकवर करने मीन्स एक सिंपल प्रोसेस है कि आपने कोई लॉस किया हुआ एक सर्टेन अमाउंट का, जो कि एक लाख, दो लाख, पांच लाख, पचास हजार, दस हजार कुछ भी हो सकता है, उसको आप रिकवर करना चाहते हैं। तो बेसिकली ये जो आप लॉस रिकवर करना चाहते हैं ये आपका टारगेट है, ठीक है। ये आपका टारगेट हो गया, ठीक है, टारगेट हो गया। अब आपको एक चीज समझना है कि अगर आपने कैपिटल के अकॉर्डिंग टारगेट फिक्स कर लिया है तब आप टाइम को फिक्स ना करें, क्योंकि अगर आप इसको टाइम बाउंडेशन भी दे देंगे, टाइम लिमिट भी अगर आपने दे दिया कि मुझे तीन महीने में ही करना है, तब डेफिनेटली आप प्रॉफिटेबल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आपको दोनों लिमिट है, पैसे का भी और टाइम का भी। तो अगर आप पैसे को लिमिट लेकर चल रहे हैं कि हमें एक लाख रुपए अपना लॉस रिकवर करना है, तो आप फिर टाइम का लिमिट नहीं ले सकते हैं वहां पर। तो आप टाइम अनलिमिटेड रखें, मतलब एक नॉर्मल कि जितना हमें लग सकता है, हम देखेंगे, सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे, बट एक टाइम, टाइम लिमिट ना दें कि दो महीने में ही करना है, चार महीने में ही करना है या एक महीने में करना है। तो आपने अपना लॉस रिकवर करने के लिए जो प्लान किया, इसमें आपने टारगेट फिक्स कर लिया। अब एक सर्टन कैपिटल हो सकता है आपका ट्वेंटी थाउजेंड हो सकता है, फोर्टी थाउजेंड हो सकता है, कुछ भी एक कैपिटल हो सकता है जिसके ऊपर आप ट्रेड प्लान करने वाले हैं। तो आपको एक चीज समझना है कि यहाँ पर जो आपको सबसे ज्यादा काम आएगा वो है डिसिप्लिन, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पर जो आपको सबसे ज़्यादा काम आएगा वो है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन के बाद आएगा आपका कंसिस्टेंसी, और डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी रहता है तो इसके साथ आपको यूज करना है मैनेजमेंट, ठीक है, डीसीएम, सिंपल, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी और मैनेजमेंट। डिसिप्लिन कैसा, आपको क्या ट्रेड करना है आपको पता होना चाहिए, आपको कितना ट्रेड करना है, कितनी क्वांटिटी में करना है, उसका रिस्क क्या होगा, उसका आपको रिवॉर्ड क्या होगा, किस इंडेक्स को आप फॉलो करने वाले हैं, क्या आपका ट्रेडिंग सेटअप होगा, ये सारी चीजें आती हैं डिसिप्लिन में, ठीक है। ये चीजें आपको पहले से पता होनी चाहिए और इन पर आपका कंट्रोल होना चाहिए। कंसिस्टेंसी आता है, इसको रेगुलरली फॉलो करना, इसके ऊपर ट्रस्ट करना, ठीक है, कि आप उसके ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं, उसको रेगुलर बेसिस पर आप रिपीट कर रहे हैं, वो है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का सिंपल मीनिंग है कि आपने एक सेटअप पकड़ा हुआ है तो अगर वो कभी गलत भी होता है तभी भी आपको उसको छोड़ना नहीं है, उसको आपको कंटिन्यू करना है, क्योंकि देखिए डेफिनेटली स्टॉप लॉसेस जाएंगे। जैसे अगर आप एक एग्जांपल के लिए समझ लें, आपको जो एक अच्छा एग्जांपल मिलेगा मेरे थ्रू, अगर मैं अपनी बात करता हूँ, हम एक zero to hero group run कर रहे हैं जो कि एजुकेशनल ग्रुप है। अगर हम देखें, हम 18 महीने से उस पर काम कर रहे हैं, लगभग 15, 16, 17 महीने के आसपास या 18 महीने के आसपास का टाइम हो गया है, जिसका प्रॉफिट एंड लॉस पूरा सीट मैंने Telegram chennal पर सेंड किया हुआ है। अगर आप जाकर देखें, हम एक सेटअप पर ट्रेड करते हैं, एक जैसे ट्रेड करते हैं, एक जैसा हमारा रिस्क है, एक जैसा हमारा रिवॉर्ड है, और एक ही सेटअप को हम फॉलो करते हुए आ रहे हैं। बहुत बार उसमें ऐसा हुआ है कि तीन तीन चार चार दिन भी हमारे रेगुलरली लॉसेस गए हैं, लेकिन सेम टाइम में प्रॉफिट भी उसी तरीके से आता है। तो अगर आप एक बार रीचेक करना चाहें तो आप टेलीग्राम जा, टेलीग्राम पर जाकर आप एक बार रीचेक उसको कर सकते हैं, तो आपको वो चीज़ समझ में आएगा जो मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि एक सेटअप को पकड़ के चलना है। अगर उसमें स्टॉप लॉसेस भी आते हैं तो आपको ये समझ के चलना है वहां पर कि स्टॉप लॉसेस देने पड़ेंगे, आपको लॉसेस लेना पड़ेगा। लॉस आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे जब तक आपको प्रॉफिट नहीं बनने वाला है, क्योंकि लॉसेस आपका कॉस्ट है जो आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, वही आपको रिटर्न बना के देगा। ये चीज हमें समझनी है। तो कंसिस्टेंसी बेसिकली ये है। मैनेजमेंट ये है कि हमें क्या फॉलो करना है, ठीक है। फॉलो मतलब हमें क्या चीजें देखनी है, कितना हमारा रिस्क है, क्या कैपिटल है। तो इसके अकॉर्डिंग जब हम प्लान करना स्टार्ट करते हैं तो आपको एक चीज समझना है कि जब हमारे पास नॉलेज नहीं है, हमें एक लॉट के साथ ट्रेड करना है। अब एक लॉट अगर आप ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, निफ्टी में अगर हम बात कर लें, एक इंडेक्स फिक्स करना है, निफ्टी बहुत अच्छा होगा, क्योंकि निफ्टी इसलिए क्योंकि इसका मोमेंटम थोड़ा सा ट्रस्ट आप कर सकते हैं, प्लस आपको ज़्यादा इजी समझ में आ सकता है। अगर आप बैंक निफ्टी जाएंगे, फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा होती है, तो इतना कंफर्म आपको वहां पर प्राइजेशन भी नहीं दिखेगा, ट्रेंड लाइन सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं मिलेंगे जितना आपको निफ्टी में मिलता है। तो इसीलिए अगर आप निफ्टी प्लान करेंगे वहां पर तो ज़्यादा सही रहेगा। निफ्टी का एक लॉट जब आप लेने के लिए जाते हैं, पचास क्वांटिटी आता है। पचास क्वांटिटी अगर आपने सपोज एटीएम के आसपास के प्राइस पर लिया हुआ है तो हंड्रेड रुपीज के आसपास आता है। तो मैं मानकर चलता हूँ हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम आप बाय कर रहे हैं हर बार में, ठीक है। आपका कॉस्टिंग आया फाइव थाउजेंड का। तो यहाँ पर आप अगर फाइव थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको एक चीज समझना है कि जो investment है वो आपके टोटल कैपिटल का थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इस कंडीशन में आपको ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास का कैपिटल चाहिए, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड का आपके पास कैपिटल है, फाइव थाउजेंड रुपीज आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये आपका नॉर्मल मैनेजमेंट हुआ।
अब फाइव थाउज़ेंड का आप अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो अगर हम इस पर रिस्क की बात करते हैं तो सेम चीज़ आ गया अब कि दो से तीन परसेंट का रिस्क रखना है। लेकिन अब क्योंकि कैपिटल हमारा कम है तो हम रिस्क थोड़ा सा बढ़ाएँगे यहाँ पर। तो हम तीन से चार परसेंट के रिस्क लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या प्लान कर सकते हैं कि सात सौ रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये दिन का हम लॉस या प्रॉफिट प्लान करें, ठीक है? ये हमारा मैनेजमेंट बन गया। अब अगर आपने यहाँ पर ये चीज़ फिक्स कर ली, जैसे आपका ट्वेंटी थाउज़ेंड का कैपिटल फिक्स हुआ, फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ आपको इन्वेस्ट करने ये फिक्स हो गया। तो इसी के साथ आपका ये फिक्स हो गया कि आप कितनी रेंज तक बाइंग कर सकते हैं। मतलब आप जनरली अस्सी रुपए से लेकर एक सौ दस रुपए के आसपास के प्रीमियम्स तक को बाय करेंगे। तो इसमें दो तीन स्ट्राइक प्राइसेस आएँगे, तो जनरली आप उन्हीं को देखने वाले हैं जिसका प्राइस 80 से 110 रुपए के आसपास होगा, क्योंकि 5000 के अंदर वही आ सकते हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा ये करेंगे कि आप सत्तर रुपए से लेकर एक सौ बीस रुपए तक जो स्ट्राइक प्राइसेस आते हैं उनको ऐड करके रखेंगे, क्योंकि अगर कुछ ऊपर नीचे होता है तो इन्हीं में होने वाला है। तो ये 120 वाला आपको 100 में मिल सकता है और 70 वाला आपको 90 में भी मिल सकता है, ठीक है? मतलब 100 के अंदर अंदर ये मिलेगा। तो आप देखें आप आपकी लिमिट क्या हो गई कि आपके पास सिर्फ तीन या चार स्ट्राइक प्राइजेस हो गए, आपका कैपिटल फिक्स हो गया, आपका ओवरऑल कैपिटल फिक्स हो गया, इसके ऊपर आपका रिस्क भी फिक्स हो गया। तो अब ये चीजें आपको लाइव मार्केट में कैलकुलेट नहीं करनी है। अब जब आपका रिस्क फिक्स हो गया, अब इसके बाद आता है ये हमारा पूरा मैनेजमेंट बन गया, ठीक है? ये हमारा पूरा मैनेजमेंट बन गया कि हम इसका मैनेजमेंट क्या फॉलो करने वाले हैं। अब इसके ऊपर आता है आपका टारगेट। रिस्क तो हमने फिक्स कर लिया है, अब आती बात टारगेट की, सेटअप की, ठीक है? तो सबसे पहले हमें एक सेटअप देखना है। सेटअप मतलब होता है स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी मतलब एक सिंपल चीज आप समझें कि सेटअप आपका जितना इजी होगा, जितना सिंपल होगा और जितना आपको समझने में इजी रहेगा, किसी को देखने, किसी और को समझाने, किसी और को समझने से कोई मतलब नहीं बनता है। आपको ये चीज समझना है। कोई एक सेटअप अगर आपको समझ में आ रहा है, आपको इजी लग रहा है, तो ही वो काम का है। अदरवाइज कोई सामने वाला आपको कितना भी कॉन्फिडेंस से बोले कि ये सेटअप 100% वर्क करेगा, इसका इतना एक्यूरेसी होगा, इस पर आप इतना प्रॉफिट बना लेंगे, वो कोई मतलब का नहीं है। मतलब कि सिर्फ वो चीज़ है जो आपको ईजिली समझ में आ जाए, वो सेटअप हमें यूज़ करना है। तो इसके लिए मैंने एक प्रीवियस वीडियो में आपको मैं यहाँ पर मेंशन कर रहा हूँ, थंबनेल आप देख रहे होंगे ऊपर, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या आप प्लेलिस्ट में जाकर भी चेक कर सकते हैं। एक सिंपल ट्रेंड लाइन के ऊपर मैंने सेटअप एक्सप्लेन किया है जो कि एक्सपायरी के लिए है। वहीं पर एक सेकंड सेटअप भी आने वाला है जो कि आप डायरेक्टली ट्रेड कर सकते हैं। वो किसके ऊपर है? वो सिंपल ट्रेंड लाइंस के ऊपर है। एक मिनट के चार्ट पर आपको ट्रेंड लाइंस लगानी है और ट्रेंड लाइन के ऊपर आपको ट्रेड करना है, जिसका एक छोटा सा एग्जांपल मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सिंपली हम एक मिनट के चार्ट पर चले जाएंगे, ठीक है, वेट एक सेकेंड, ठीक है, हम एक मिनट के चार्ट पर आ गए हैं। ये तो ये हमारा लास्ट ट्रेडिंग डे था बारह जनवरी का, ठीक है। हमें एक ट्रेंड लाइन पर ट्रेड करना है। अब आपको एक चीज समझना है कि ट्रेंड लाइन बहुत एंगल में लगती है। एक फ्लैट रेंज आप कहेंगे इसे या ट्रेंड लाइन कहें, जो भी कहें, एक फ्लैट हो गया। इसके ऊपर यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर आप देखें, मतलब पूरा 360 डिग्री में आपको ट्रेंड लाइन लगते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। आप ट्रेंड लाइन कैसे भी लगा सकते हैं, यहाँ से भी ऐसे मैच हो सकता है, यहाँ से ऐसे भी मैच हो सकता है, यहाँ से इस टाइप से भी एक ट्रेंड लाइन लग सकता है, यहाँ पर इस टाइप का भी एक ट्रेंड लाइन लगता हुआ दिखाई देगा, ऐसा भी ट्रेंड लाइन लगता हुआ दिखाई देगा, वहीं पर आपको इस टाइप का भी ट्रेंड लाइन लगता हुआ दिखाई दे सकता है, ऐसा भी लगेगा। तो पूरा 360 डिग्री में ये ट्रेंड लाइन्स आपको लगते हुए दिखाई देते हैं जब एक चार्ट पर आप ट्रेंड लाइन लगाना स्टार्ट करेंगे। लेकिन एक पॉइंट हमें समझना है कि अगर ये 360 डिग्री में अगर ये ट्रेंड लाइन लग रहे हैं, ठीक है, पूरा आपको क्योंकि कैसे भी ट्रेंड लाइन लगते हुए दिखाई देते हैं हमें, तो ये पूरे अगर एक राउंड में अगर ट्रेंड लाइन लग रहे हैं तो हर ट्रेंड लाइन तो परफेक्ट वर्क नहीं कर सकता है, ठीक है। तो हमें जब हम सेटअप बना रहे हैं तो हमें ये चीज़ समझना है कि कौन से ऐसे ट्रेंड लाइन है जो हमारे लिए अच्छे वर्क कर सकते हैं। मैं ट्रेंड लाइन आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ट्रेंड लाइन मोस्टली बहुत अच्छा वर्क करता है। अगर आप सपोर्ट रेजिस्टेंस का रेंज मार्क करना स्टार्ट करेंगे तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है क्योंकि आपको एग्जैक्ट पॉइंट नहीं पता रहता। कभी मार्केट दस पॉइंट नीचे से घूमेगा, कभी दस पॉइंट ऊपर से घूमेगा, तो वहां पर हम फंस जाते हैं। अब कहने के लिए क्या हो जाता है, जैसे एग्जाम्पल मैं आपको यहीं पर दिखा देता हूँ, ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये इसका रेजिस्टेंस है क्योंकि यहीं से मार्केट गिरा तो सेकंड टाइम यहीं से सेलिंग आना था, लेकिन यहाँ से सेलिंग आ गया। अब आप फंस गए, आपको नहीं समझ में आया। फिर अगली बार अगर आप देखें नेक्स्ट टाइम में क्या हुआ, यहाँ पर हमने रेजिस्टेंस मार्क किया, ये रेजिस्टेंस है, इसको यहाँ से घूमना चाहिए था, बट ये यहाँ से ऊपर गया, फिर यहाँ से घूमा, तो आप फिर फंस गए यहाँ पर, आपका फिर लॉस हो गया। तो क्या होगा कि 10 पॉइंट देखने के लिए 10 पॉइंट है या कहने के लिए 10 पॉइंट का एडजस्टमेंट है, बट वो 10 पॉइंट ही शायद आपका पूरा ट्रेड हो वहां पर, क्योंकि जब आप एक एटीएम को बाय कर रहे हैं 10 पॉइंट में आपका 5 पॉइंट ऑप्शन मूव करेगा, एक से 2 रुपए का आपका बफर है, क्योंकि जनरली ऑप्शन थोड़ा सा कभी-कभी अनइवन भी वहां पर बिहेव करता है, तो 7 रुपए भी मूव कर जाता है, 8 रुपए भी मूव कर जाता है। तो इनकेस अगर वो 8 रुपए मूव कर गया तो आपका तो ऐसा ही चला गया पूरा वहां पर 400 रुपए का, करेक्ट। अगर आपने एक लॉट लिया हुआ था 500-600 का आपका मैक्सिमम स्टॉप लॉस होगा, दो ट्रेड प्लान कर रहे हैं तो 400-500 का ही आपका एक स्टॉप लॉस होगा, तो आपका तो स्टॉप लॉस ही चला गया उतने मोमेंटम में। तो इसीलिए हमें एक ऐसा सेटअप देखना है जो हमारे लिए बहुत अच्छा वर्क करता हो। तो मैंने वहां पर आपको एक्सप्लेन किया था, मैं थोड़ा सा यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ। सेकंड वीडियो भी बहुत जल्द आने वाला है, उसको जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और जरूरी नहीं है इन्हीं सेटअप पर ट्रेड करना है, आप किसी भी सेटअप पर ट्रेड कर सकते हैं। जिसका एक एग्जांपल मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ। मैंने ट्रेंड लाइन एक मिनट के चार्ट में आपको कहा है कि हमें एक मिनट के ट्रेंड लाइन को फॉलो करना है। जनरली 20 से 30 मिनट का मोमेंटम आप देख लेंगे तो अच्छा रहेगा कि 20-30 मिनट के मोमेंटम के बाद वो ट्रेंड लाइन लग रहा हो तो ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। तो यहाँ पर देखें 10-15 मिनट का मोमेंटम है ओवरऑल, बट ये ट्रेंड लाइन यहाँ से लग रहा है। अब एक चीज़ यहाँ पर समझना है, ये ट्रेंड लाइन मैंने लगाया, परफेक्ट दिख रहा है, पिक्चर परफेक्ट दिख रहा है, आपको भी दिख रहा है, बट हो सकता है मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पर, जो मैंने मेरा एक्सपीरियंस है 3 4 5 साल 7 साल का, उसके अकॉर्डिंग ये ट्रेंड लाइन मुझे दिख रहा है। लेकिन हो सकता है आपका एक्सपीरियंस 2 3 4 महीने का हो, 5 महीने का हो, या आप हो सकता है बिल्कुल ही फ्रेशर हैं, या हो सकता है 1-2 साल का एक्सपीरियंस है, बट आपने कभी सेटअप ट्राई नहीं किए, तो हो सकता है ये ट्रेंड लाइन आपको ना दिखे।
तो हम क्या करें? तो हम एक चीज़ समझ सकते हैं कि ये ट्रेंड लाइन ज़रूरी नहीं है कि यही ट्रेंड लाइन है, इसके अदर भी बहुत ट्रेंड लाइन लग रहे होंगे। तो आपको जो ट्रेंड लाइन दिख रहा है, आपको जिस ट्रेंड लाइन पर कॉन्फिडेंस आ रहा है, आपको जो ट्रेंड लाइन क्लियरली दिख रहा है लगता हुआ, उस पर आपको ट्रेड करना है। ऐसा नहीं है कि इस पर अगर आपने ट्रेड नहीं किया तो आप प्रॉफिट ही नहीं बना पाएँगे, या ये ट्रेड मैंने आपको आपको बताया कि यहाँ पर बन रहा है तो सिर्फ इसी ट्रेड पर पैसा बनेगा, पैसा पूरे दिन बन सकता है। बस आपको ये समझना है कि आप कहाँ पर केपेबल हैं। लाइक यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो ये एक ट्रेंड लाइन लग रहा है जो कि 30 मिनट के टाइम फ्रेम में है, मतलब लगभग इसके बीच में 30 मिनट का टाइम मार्केट ने स्पेंड किया है। तो यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन पिक्चर परफेक्ट लग रहा है, लेकिन हो सकता है ये ट्रेंड लाइन मुझे दिख रहा है आपको नहीं दिख रहा, या हो सकता है आपको ये ट्रेंड लाइन पिक्चर परफेक्ट दिख रहा है बट मुझे नहीं दिख रहा। तो हम क्या कर सकते हैं, अब हो सकता है कि कोई और एक सेकंड पर्सन है, सेकंड मेंबर है जिसको ट्रेंड लाइन यहाँ से दिख रहा है, तो ये भी सही है, ये भी गलत नहीं है। एक और कोई हो सकता है मेंबर जिसे शायद यहाँ पर एक रेंज दिख रहा हो कि प्रीवियस टाइम सपोर्ट था, फिर रेजिस्टेंस था, अभी फिर सपोर्ट बन गया है तो इसको ब्रेक करेगा तो बाइंग जाएगा, तो ये भी परफेक्ट है, ये भी गलत नहीं है। तो गलत और सही कुछ भी नहीं होता है, बस हमें एक चीज समझनी है, हमें क्या परफेक्ट दिखाई दे रहा है, जो हमें परफेक्ट दिख रहा है वो परफेक्ट है, उसके ऊपर हमें बैक टेस्ट करना है, उसके ऊपर हमें फॉरवर्ड टेस्टिंग करनी है। तो जब आप एक सेटअप आइडेंटिफाई कर लेते हैं, मैंने सिंपल ट्रेंड लाइन के ऊपर बोला, आप प्राइस एक्शन के ऊपर भी ले सकते हैं, आपको थोड़ा बहुत अच्छा नॉलेज है, सपोर्ट रेजिस्टेंस का कॉन्फिडेंस आ जाता है, आप सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर भी ट्रेड कर सकते हैं, आप इंडिकेटर भी जा सकते हैं अगर आपको कॉन्फिडेंस आता है। तो आपको जिस सेटअप पर भी कॉन्फिडेंस आता है, जिस स्ट्रैटेजी पर आपको कॉन्फिडेंस आता है, आप उसको बैक टेस्ट करें। अगर बैक टेस्टिंग का रिजल्ट आपका 80% का आए तब आप उसको फॉरवर्ड टेस्टिंग करें। फॉरवर्ड टेस्टिंग का अगर रिजल्ट आपका 70%, 75% आ जाए तब आप उसको रियल मनी के साथ या वर्चुअल मनी के साथ प्लान करें स्टार्टिंग में ट्रेड करने के लिए, और एक लॉट के साथ, और 60% का एक्सपेक्टेशन लेकर, लेकर चलें। तो जो भी आपका बैक टेस्टिंग रिजल्ट और फॉरवर्ड टेस्टिंग रिजल्ट आया है उससे 10 से 15% या 20% कम एक्यूरेसी को आप एक्सपेक्टेशन में लेकर चलें। तो अब जब 60% का एक्यूरेसी आप एक्सपेक्टेशन में लेकर चलेंगे तो आपको एक चीज पहले आपके माइंड में बहुत क्लियर होनी चाहिए कि 40% मेरा लॉस होने वाला है। मतलब मैं जब 10 ट्रेड करूँगा तो 4 ट्रेड में मेरा लॉस आने वाला है। अब ये ऐसा नहीं होगा, ये कोई सेट रूल तो है नहीं कि आपको 10 में से 4 ट्रेड ही लॉस होगा। हो सकता है कि आपके 15 ट्रेड पूरे सही जाएं वहां पर, ठीक है, 15-16 ट्रेड आपके पूरे सही गए और इसके बाद 8 आपको कंटिन्यू लॉसेस आए। ये बिल्कुल हो सकता है और होता है नॉर्मली, क्योंकि जब प्रॉफिट चल रहा होता है कंटिन्यूस प्रॉफिट चलेगा और लॉस आएगा तो कंटिन्यूस लॉस आएगा। तो ये आपको प्लान करके चलना पड़ेगा। ये ऐसा कभी नहीं होगा कि 10 ट्रेड में से 6 ट्रेड प्रॉफिट में गए और 4 ट्रेड लॉस में गए। ये हमेशा इसी टाइप से होगा कि 20 या 30 ट्रेड जब आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि 15-17 ट्रेड आपके रेगुलरली प्रॉफिट में गए या एक एक बीच में कहीं लॉस आ गया, फिर आपको 4 5 6 लॉसेज एक साथ आए, फिर सेम प्रोसेस चल रहा है। इसी टाइप से जनरली होता है। तो अगर हम 70-80% का अगर एक्यूरेसी लेकर चल रहे हैं बैक टेस्टिंग में और फॉरवर्ड टेस्टिंग में, तब हमें 60% के साथ हमें ट्रेड करना स्टार्ट करना है। जब आप 60% एक्यूरेसी पर ट्रेड कर रहे हैं तो नॉर्मली आप one is to one five, one is to two के आसपास का टारगेट रखें।
जो मैंने आपको सेटअप एक्सप्लेन किया था, यहाँ पर जो मैंने अभी आपको दिखाया, इसमें मैं वन टू टू का टारगेट प्लान करता हूँ, जो मैंने वहाँ पर बताया हुआ है, आप जाकर एक बार चेकआउट कर सकते हैं। एक नया वीडियो भी आने वाला है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं बाद में, तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर इसका सिंपल ये रूल होता है हमें कि हमें ब्रेकआउट प्लान करना है इंडेक्स में, सॉरी ऑप्शंस में, ऑप्शन आप कोई भी ले सकते हैं। सेम जो ब्रेकआउट किया है उसी कैंडल के आसपास का स्टॉप लॉस रखना है और आपको टारगेट रखना है वन टू टू का, जो कि आपको जनरली मिल जाता है। इस सेटअप का एक्यूरेसी सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास का है, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप इसे नाइन्टी परसेंट या एटी फाइव परसेंट तक भी ले जा सकते हैं, बट टोटली आपके, आपके जो एक्सपीरियंस है उसके ऊपर डिपेंड कर जाता है। ये वन टू टू के टारगेट है। जो कैंडल ब्रेकआउट कर रहा है या जो लास्ट लो आपको दिख रहा है अगर पाँच छह पॉइंट के रिस्क में, तो वहीं पर आपको प्लान करना है। ये सारे स्कैल्पिंग ट्रेड्स हैं या स्मॉल ट्रेड्स हैं, ये लॉन्ग ट्रेड नहीं है, ठीक है, तो सिर्फ स्कैल्पिंग के लिए है। तो इसमें क्या होता है, आपको तीन चार पॉइंट का स्टॉप लॉस रहता है, चार पॉइंट का बफर देंगे, पांच पॉइंट का, इस टाइप से, और वन टू टू का टारगेट रहता है। तो जनरली जो आप वन थाउजेंड का रिस्क प्लान कर रहे हैं उसमें आप दो से तीन ट्रेड इस टाइप के प्लान कर सकते हैं। आप चाहें आप बड़े ट्रेड्स भी प्लान कर सकते हैं, डायरेक्टली दिन का एक ट्रेड भी आप वहां पर प्लान करके चल सकते हैं। तो अब हम कंक्लूजन में आ जाते हैं, जो हम पॉइंट्स एक्सप्लेन हम यहाँ पर समझे हैं बेसिकली। तो सबसे पहले यह है कि हमें हमारा डिसिप्लिन पता होगा कि हमें क्या चीज़ें ट्रेड करनी है, जिसमें हमारा कैपिटल फिक्स है, हमारा ट्रेड कैपिटल फिक्स है, ठीक है, ओवरऑल कैपिटल और ट्रेड कैपिटल, मतलब क्या हम इन्वेस्ट करने वाले हैं, वो चीज़ें दोनों अलग-अलग हैं। तो जो आपका टोटल कैपिटल है उससे आपको सिर्फ ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट से ही ट्रेड करना है। तो आपका ट्रेडिंग कैपिटल फिक्स है, आपका यहाँ पर रिस्क है वो आपको फिक्स रखना है। देन रिस्क के अकॉर्डिंग ही आपका टारगेट फिक्स हो जाएगा, इसके अकॉर्डिंग आपका एक सेटअप प्लान होगा, क्योंकि जितना आप रिस्क ले सकते हैं उसके अकॉर्डिंग ही आपको सेटअप मिलेगा। हर सेटअप तो आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे उस पर, तो आपका एक सेटअप फिक्स होगा। जो आप सेटअप फिक्स कर रहे हैं उसका आपको रिस्क पता है, रिवॉर्ड पता है, टारगेट पता है, उसके ऊपर क्या इन्वेस्ट करना है वो पता है आपको, आपका ओवरऑल आपको कैपिटल पता है। जब ये सारी चीज़ें आपको कंफर्म है तो आपके पास एक स्ट्राइक प्राइस का रेंज निकल के आ जाएगा कि आप इस स्ट्राइक प्राइस में ट्रेड कर सकते हैं। उसी के ऊपर आपको एक इंडेक्स फिक्स कर लेना है। तो जब एक इंडेक्स फिक्स हो गया, उसकी स्ट्राइक प्राइस फिक्स हो गई, तो अब आपके पास सारी चीज़ें फिक्स हैं, बस आपको लाइव मार्केट में वो सेटअप आइडेंटिफाई करना है जो भी आप ट्रेड करना चाहते हैं, लाइक ट्रेंड लाइन। तो बस आपको बैठ के ट्रेंड लाइन्स ही देखनी है, जहां पर भी ट्रेंड लाइन आपको अच्छा दिखेगा आप वहां पर ट्रेड कर लेंगे। अब जब ये सारी चीज़ें फिक्स हो गई तब बात बात आती है कंसिस्टेंसी की, कि इसी चीज़ को आपको कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करना है। आपको कुछ भी इधर उधर नहीं देखना है कि मार्केट ऐसे चल रहा है, न्यूज़ वैसा आ रहा है, ये ऐसा हो रहा है, ये चीज़ें होती रहेंगी, ये होती आई हैं और होती रहेंगी, ठीक है। न्यूज़ आएगा, रिजल्ट आएंगे और सारी चीज़ें अप डाउन होंगी, वहाँ पर प्राइस ऊपर नीचे होगा, इंडेक्स, अ, थोड़ा सा अनइवन बिहेव करेगा, फ्लक्चुएशंस आएंगी, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन इस सब के बाद भी प्रॉफिट बनता है, ये बिलीव होना चाहिए। हम जो सेटअप फॉलो कर रहे हैं उसका इतना एक्यूरेसी है, आपको बिलीव होना चाहिए, ये वर्क करता है, वो आपको ट्रस्ट होना चाहिए। तो हमें इसको कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करना है। मैनेजमेंट जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, इसमें आ गया आपका रिस्क रिवॉर्ड टारगेट वाला, ये मैनेजमेंट हमें कंटिन्यू फॉलो करना है। मतलब अगर हम एक लॉट के साथ ट्राई कर रहे हैं तो आपको ट्राई करना है कि जब तक हंड्रेड परसेंट का रिटर्न 200 परसेंट का रिटर्न या 300 परसेंट का रिटर्न जब तक हम जनरेट नहीं कर लेते हैं, तब तक हमें अपने कैपिटल को चेंज नहीं करना है। जब तक 100 परसेंट का रिटर्न नहीं आ रहा है 200 परसेंट का रिटर्न नहीं बना ले रहे हैं हम, तब तक हमें same lot, same quantity, same capital के साथ ट्रेड करना है, सेम सेटअप के साथ ट्रेड करना है। सेटअप को आपको जब तक नहीं छोड़ना है जब तक कि वो पूरा वहाँ पर गलत ना होने लगे। जनरली नहीं होगा, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कहीं पर करना पड़ता है, बट स्टार्टिंग में तो बिल्कुल भी प्लान ना करें। एक बार आप अपना सेटअप फिक्स करें कि आपको ये सेटअप ट्रेड करना है, देन उसके बाद आपको उसको चेंज नहीं करना है, रेगुलर उस पर ट्रेड करिए। कम से कम 100 ट्रेड 50 ट्रेड का एक क्राइटेरिया लेकर चलिए कि इतने ट्रेड में अगर वो सक्सेसफुल नहीं रहा तब आप उसको चेंज करें। अगर आप दो चार ट्रेड में ट्रेड को बदलना स्टार्ट कर देंगे तब डेफिनेटली आप किसी सेटअप पर पैसा नहीं बना पाएंगे, क्योंकि दो चार ट्रेड गलत होना बहुत नॉर्मल सी बात है, क्योंकि प्रॉफिट भी उसी तरीके से आता है। तो एक सेटअप को ठीक से परखने का, ठीक से बैक टेस्ट करने का या फॉरवर्ड टेस्ट करने का एक क्राइटेरिया कम से कम 50 से 100 ट्रेड का लेकर चलिए, तभी आप उसका एक एग्जैक्ट रिजल्ट निकाल सकते हैं कि वो कितना सही और कितना गलत है, ठीक है। और एक सेटअप के कई सारी एंट्री बन सकती हैं, जैसे मैंने ट्रेंड लाइन के ऊपर कहा, इसी तरीके से प्राइस एक्शन होता है, इसी तरीके से इंडिकेटर होते हैं, सब चीज़ होती है कि आपको उसमें 100 एंट्रीज मिलेंगी, 10 एंट्रीज मिलेंगी, तो आप किस तरीके की एंट्री में कंफर्टेबल हैं वो चीज़ भी आपको समझना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको फिक्स करनी है, देन आप फिर आगे की तरफ जा सकते हैं। तो पहले आपको बैक टेस्ट करना है जैसे मैंने कहा, फिर आपको फॉरवर्ड टेस्टिंग करनी है उसी के ऊपर कम से कम 50 ट्रेड। जब फॉरवर्ड टेस्टिंग भी आप कर लेते हैं और आपको सही दिखता है, जब बैक टेस्टिंग में आपको सही आता है तब आप फॉरवर्ड टेस्टिंग की तरफ जाएंगे। जब फॉरवर्ड टेस्टिंग भी सही होती है इसके बाद फिर आप वर्चुअल मनी से रियल ट्रेड करना स्टार्ट करें या रियल मनी से आप एक लॉट के साथ प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें। अगेन आप 50 ट्रेड प्लान करें। आप अगर 500 का रिस्क ले रहे हैं वहां पर, मैं ये बोलता हूँ यहाँ पर सपोज आपका 40% ही एक्यूरेसी आया, ठीक है, 60% टाइम आपने लॉसेस किए, आपने अगर 50 ट्रेड किए, सपोज एग्जाम्पल की अगर हम मान के चलें, आपने 50 ट्रेड किए, 500 का रिस्क आपका और 700 का या 1000 का आपका रिवॉर्ड था, 1000 का हम रिवॉर्ड मान लेते हैं, ठीक है। तो आपने क्या किया, 40 ट्रेड में लगभग चालीस हजार रुपये के आसपास का प्रॉफिट बनाया, 60 ट्रेड में आपने 30,000 का लॉस किया, ठीक है, पाँच सौ रुपये के हिसाब से। नेट टू नेट में आपको टेन थाउजेंड बचा, जिसमें ब्रोकरेज निकला कुछ, और नेट टू नेट में आपके हाथ में चार पाँच छः हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट आएगा। सपोज आपने वन इस टू वन ही किया, आपने वन इस टू टू नहीं लिया, आपने वन इस टू वन ही लिया आपके सेटअप के अकॉर्डिंग, तब आपको यहाँ पर कितना लगभग, सॉरी, ठीक है, वन इस टू वन अगर आपने फॉलो किया, आपको चालीस परसेंट टाइम आप सही हुए, साठ परसेंट टाइम आप गलत हुए यहाँ पर, और आपका पाँच सौ रुपये का रिस्क रिवॉर्ड था। पाँच सौ के अकॉर्डिंग आपके जो ट्रेड गलत हुए, साठ ट्रेड जो गलत हुए, उसमें आपका कितना गया, तीस हजार रुपये आपका गया। चालीस ट्रेड में आपका कितना आया, तो लगभग बीस हजार के आसपास का आया, ठीक है, प्रॉफिट।
नेट टू नेट में आपका क्या लॉस हुआ, दस हज़ार रुपये लॉस हुआ, कुछ ब्रोकरेज और चार्जेस आपके गए वहाँ पर, तो बारह तेरह हज़ार चौदह हज़ार रुपये के आसपास हो जाएगा। तो आपको ये समझना है कि ये आपका पूरा पचास ट्रेड का कॉस्टिंग है, वो भी साठ मतलब सॉरी आपको सौ ट्रेड करने के बाद, सौ ट्रेड कम से कम आपको छः महीने लगेंगे आपको करने के लिए कंप्लीट। आप एक दिन में एक या दो ट्रेड भी प्लान कर रहे हैं तो कम से कम छः महीने का टाइम आपको मिनिमम चाहिए वहां पर ये सौ ट्रेड कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। तो आप चार से पाँच महीने छः महीने ट्रेड करने के बाद अगर दस से पंद्रह हज़ार का कॉस्टिंग भी देते हैं तो आप इसमें एक अच्छा सेटअप आइडेंटिफाई कर लेंगे, एक अच्छे ट्रेडर बन जाएंगे, क्योंकि आप डेली ट्रेड कर रहे हैं, डेली आप रिस्क रिवॉर्ड फॉलो कर रहे हैं, आपके अंदर मैनेजमेंट आ जाएगा, डिसिप्लिन आ जाएगा, कंसिस्टेंसी आ जाएगा, सेटअप आपको पता चल जाएगा। और जनरली अगर आप छः महीने सर्वाइव कर गए फिफ्टीन थाउजेंड से कम लॉसेस में, तो डेफिनेटली सिक्स मंथ में या छः महीने के आसपास आप प्रॉफिट में रहेंगे, लॉसेस में तो शायद डेफिनेटली नहीं रहेंगे अगर आपने सारी चीज़ों को फॉलो कर लिया है। मिस्टेक क्या होती है, हम कुछ दिन फॉलो करते हैं, फिर हम रैंडम कुछ भी करना स्टार्ट कर देते हैं जैसे ही प्रॉफिट आता है, लॉसेस वहां पर होते हैं। तो ये चीज़ें अगर हम फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली लॉसेस रिकवर हो सकते हैं और बहुत स्मॉल कैपिटल से भी हम अपने कैपिटल को ग्रो वहां पर कर सकते हैं। जिसका पूरा अगर हम बात करें जो पूरा डिपेंडेंसी है वो है डिसिप्लिन के ऊपर और कंसिस्टेंसी के ऊपर। अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो करके चलते हैं डेफिनेटली लॉसेस रिकवर हो सकता है। इसके ऊपर जो अगर सेटअप की बात आती है हमारे, क्या हम सेटअप फॉलो कर सकते हैं, तो मैं दो से तीन सेटअप आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। Then अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको आठ से दस सेटअप और भी वहां पर शेयर कर दूंगा जिनको आप बैक टेस्ट या फॉरवर्ड टेस्टिंग आप कर सकते हैं। तो पहला जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट का, मैं सिंपल शॉर्ट में इसको फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। इस टाइप का एक ट्रेंड लाइन आपको लगाना है। जो भी सिंपल ट्रेंड लाइन आपको ईजिली आपको दिखता है कि आपके अकॉर्डिंग आपको सही से दिख रहा है, आप इसको सही से फॉलो कर सकते हैं। आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन जैसे ब्रेकआउट होता है, ब्रेकआउट कंफर्मेशन मतलब क्लोजिंग आ जाए उसके ऊपर छोटे स्मॉल कैंडल के साथ, अगर बड़े कैंडल के साथ निकल रहा है तो जैसे वो एक मिनट का कैंडल बनता है, एक मिनट का कैंडल ऐसे बन रहा है या जैसे ये कैंडल बना हुआ है, तो इसमें थर्टी फोर्टी सेकंड होगा और यहाँ पर कहीं पर ट्रेड कर रहा है तो हम सेम पॉइंट पर एंट्री बना सकते हैं, क्योंकि अब वो बीस सेकंड में इमीडिएटली नीचे नहीं आएगा, मोस्टली नहीं आता है, ठीक है। उस कंडीशन में कभी आ गया तो क्या करेंगे, तब हम सेम ट्रेड को फॉलो करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, अगर स्टॉप लॉस जाता है जाने देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर, तो इस ट्रेड में हम यहाँ पर कहीं पर एंट्री करेंगे, छोटा सा एसएल रखना है चार पांच पॉइंट का, इतना बड़ा एसएल नहीं लेना है, ठीक है, इतना बड़ा एसएल नहीं होगा हमारा, छोटा सा स्टॉप लॉस होगा, जो कि ऑप्शन में चार या पांच रुपए पॉइंट के आसपास या तीन चार पॉइंट के आसपास मैक्सिमम होना चाहिए अगर आप एटीएम के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। जनरली अगर आप इसको इन the money में ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर हमें एंट्री करना है, वन इस टू टू का हमें टारगेट रखना है। तो मैं यहाँ पर एक बार लगाकर दिखा देता हूँ आपको पोजीशन।
ये तो हमने एक कैंडल का स्टॉप लॉस ले लिया, थोड़ा सा बफर देखा, छह पॉइंट का हमारा एसएल है, बारह पॉइंट का हम इसमें टारगेट रखेंगे, ठीक है, वन इस टू टू का, जो कि हमारा यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। इन दो कैंडल्स के आसपास हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा, तो आपको वन इस टू टू का टारगेट मिल जाएगा। इसको हमें वन मिनट चार्ट में फॉलो करना है, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा अच्छा एक्यूरेसी चाहिए तो आप ग्यारह तीस के बाद आप इसको फॉलो कर सकते हैं, जो मैंने उस वीडियो में भी एक्सप्लेन किया हुआ है, जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ग्यारह तीस के बाद प्लान कर सकते हैं। मैक्सिमम दो से तीन ट्रेड ही प्लान करना है दिन में। तीन बजे के बाद प्लान ना करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तीन बजे से पहले पहले प्लान कर लें। ग्यारह तीस के बाद प्लान करें, दो से तीन ट्रेड प्लान करें और एक क्लियर ट्रेंड लाइन पर ही ट्रेड करें जो आपको क्लियर दिखता हो या जो क्लियरली बना हुआ हो। अगर इस टाइप की बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस आपको दिख रही हैं सेम टाइम में, जैसे मार्केट यहाँ पर ऊपर गया, सेम अगले कैंडल में नीचे आ गया, फिर कुछ टाइम यहाँ पर वेट किया, फिर अगले कैंडल में ऊपर गया, सेम कैंडल में नीचे आ गया, फिर यहाँ पर वेट करके फिर ऊपर जा रहा है और यहाँ पर ब्रेकआउट आ रहा है, तो इस टाइप के ट्रेड को हमें अवॉइड करके चलना है, जो मैंने उस वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। आप जाकर एक बार जरूर चेकआउट कर लें अगर आप ट्रेंड लाइन को फॉलो करना चाहते हैं। सेम सेकंड वीडियो भी आने वाला है, तो वो ओवरऑल उसका होने वाला है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो एक सेटअप ये हो गया। सेकंड सेटअप आ जाते हैं हम। सेकंड सेटअप है हमारा रेंज सेटअप। रेंज मतलब एक फ्लैट रेंज, ठीक है। अब आप उसको सपोर्ट कह सकते हैं, आप उसको रेजिस्टेंस कह सकते हैं, या आप उसको रेंज, रेंज कह सकते हैं, ठीक है। तो एक रेंज ब्रेकआउट पर हमें ट्रेड करना है। जैसे यहाँ पर मार्केट ने एक रेंज बनाया है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जैसे इसका रेंज का कंफर्मेशन कब होगा आपको ये समझना है। तो सबसे पहले मार्केट ने यहाँ पर एक रेंज बनाया हुआ था, हम यहीं से इसको मार्क कर लेंगे, ठीक है। रेंज में आपको कभी भी सेकंड पॉइंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इस पॉइंट को समझिएगा। ट्रेंड लाइन में आपको सेकंड पॉइंट की रिक्वायरमेंट होती है कि फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट जब मिलेगा तभी वो ट्रेंड लाइन वर्क करेगा थर्ड टाइम में, बट रेंज में ऐसा नहीं होता है। रेंज आपको एक बार एक पॉइंट पर मिल गया, यहाँ पर रेंज है, हमने इसको मार्क कर लिया। अब हमें कब ट्रेड लेना है वो समझेंगे। तो जब मार्केट सेकंड टाइम उस लेवल के आसपास आए और वहां पर वो फिर से सेम कंसोलिडेशन दिखाना स्टार्ट कर दे जो हमें यहां पर देखने के लिए मिला था, जिसके रीजन से हमने रेंज को लगाया, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, अगेन मार्केट ने सेम चीज दिखाई। तो जब ये रेंज बनाएगा ना तो कभी एक दो बार ऊपर भी जाएगा, कभी नीचे भी आएगा। तो जब ये थोड़ा सा इस टाइप से ऊपर नीचे कर लेना तो हमें एक लेवल यहाँ पर अगेन मिल जाएगा इसका ब्रेकआउट। तो हमें क्या करना, जैसे उसका ब्रेकआउट होगा उस रेंज का, जो एक दो पॉइंट हमें यहाँ मिल जाएंगे ऊपर या नीचे, अगर नीचे ही है यहाँ पर चल रहा है तो हम इसी का हाई लेकर चलेंगे, अगर यहाँ पर मिल गया तो नया हाई हम यहाँ पर लगा लेंगे। अब कुछ क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं कि यहाँ पर हाई लगेगा तो वो तो ब्रेकआउट हो गया, तो हम वहाँ पर एंट्री क्यों ना करें। एंट्री इसलिए नहीं करनी है क्योंकि आपका रेंज का कंफर्मेशन नहीं आया, ठीक है। आपका रेंज का कंफर्मेशन कब आएगा, जब वहां पर मार्केट जाकर कुछ टाइम वेट कर ले। तो यहाँ पर जब कुछ टाइम वेट करेगा तभी तो आपको पता चलेगा ना कि यहाँ पर रेंज है, करेक्ट। तो अब यहाँ पर वेट कर लिया तो हमें पता चल गया कि कंफर्मेशन है, तो हमें दिखा कि ये किसका हाई लग गया ये। तो इस हाई के ब्रेकआउट पर इस कैंडल में हमारा एंट्री आ जाएगा। अब क्योंकि इस कैंडल में हमने एंट्री लिया है तो हम यहाँ पर पाँच से दस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल देंगे, ठीक है। तो जब आप रेंज ब्रेकआउट लेंगे तब आपका एसएल थोड़ा सा बड़ा रहेगा, ठीक है।
ये तो हमने 10 पॉइंट का डाल दिया, बट आप इसको 7 पॉइंट के आसपास रख सकते हैं, ठीक है। जनरली आप ट्राई करें कि 7 से 10 पॉइंट के आसपास के लेवल्स में हो, वन इस टू टू और वन इस टू थ्री के टारगेट के लिए आप जा सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा या आप ट्राई करें कि आप वन इस टू टू के टारगेट के लिए ही जाएं, ठीक है। अब ये एक बार यहाँ पर हो गया है, दूसरी बार अगर हम देखें यहाँ पर, अगर आप देखें ये यहाँ पर रेंज आ गया, ठीक है। तो बेसिकली पहले तो क्या था, रेजिस्टेंस था, जैसे यहाँ पर, यहाँ पर भी लगेगा, ऐसा नहीं है यहाँ पर नहीं लगेगा, बट यहाँ पर इसके बाद इसके लेवल के आसपास कभी आया नहीं, ठीक है। यहाँ पर हमने लगाया रेंज सेकंड फर्स्ट टाइम, यहाँ से सेलिंग आ गया, रेजिस्टेंस मिल गया। यहाँ पर देखें फिर सेलिंग आ गया, तो जब हमें दो पॉइंट मिल गए तो बेसिकली एक ट्रेंड लाइन जैसा हो गया, बट रेंज हो गया। तो थर्ड टाइम में अगर यहाँ पर कुछ कंसोलिडेशन करके ब्रेकआउट कर रहा है तो हम प्लान कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखें फिर मार्केट आ गया, फिर ऊपर नीचे हुआ, ब्रेकआउट नहीं किया, फिर हम वेट कर गए। फिर यहाँ पर जब ब्रेकआउट हुआ तो ब्रेकआउट कैंडल पर हम एंट्री कर लेंगे यहाँ पर, और फिर हम इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फिर से आपको एक लगा कर दिखा देता हूँ पोजीशन। ये हमारा ब्रेकआउट आया था, हम सात से आठ पॉइंट का मैक्सिमम स्टॉप लॉस रखेंगे इसमें, जैसे मैंने कहा, तो हम यहाँ पर आठ पॉइंट का स्टॉप लॉस प्लान कर रहे हैं, ठीक है, सात से आठ पॉइंट का, और लगभग आपको यहाँ पर वन इस टू टू मिल जाएगा, ठीक है। ये वन इस टू टू इसने इस कैंडल के आसपास कंप्लीट किया है, अगर आप सात से आठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रख रहे हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर इजीली टारगेट देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये आपका सेकंड सेटअप हो गया जिसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो पहला ट्रेंड लाइन, दूसरा रेंज, तीसरा जो मैंने आपको वहां पर एक्सप्लेन किया हुआ, ये तो इंडेक्स पर है, सेम चीज को आप यहाँ पर ऑप्शन में भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो ये दो पैटर्न्स हैं। इंडिकेटर्स को मैं बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं करता हूँ, बट अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको कुछ सेटअप इंडिकेटर्स के ऊपर, कुछ सेटअप प्राइस एक्शन के ऊपर और कुछ सेटअप आपको मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर भी शेयर कर सकता हूँ वहाँ पर। तो अगर तीस चालीस कमेंट आ जाते हैं, पचास कमेंट आ जाते हैं, तो मैं ट्राई करूँगा वो सेटअप भी एक्सप्लेन करने के लिए। अदरवाइज आपको बहुत सारे सेटअप ऐसे यूट्यूब पर मिल जाएंगे, आप जाकर एक बार उन्हें देखें, फिर उसके बाद आप उसे बैक टेस्ट करें, कम से कम पचास से सौ ट्रेड बैक टेस्ट करने के बाद अगर आपको उसका रिजल्ट एट्टी परसेंट आ रहा है, बैक टेस्ट मतलब ऐसे नहीं करना है कि आपने देख लिया, ठीक है, कि हाँ ये यहाँ पर हो तो रहा है, यहाँ पर बंद तो रहा है, ऐसा नहीं करना है। पूरा प्रॉपर बैक टेस्ट करना है कि हाँ यहाँ पर ब्रेकआउट आया, ट्रेंड लाइन लगाइए, पोजीशन लगाइए, क्या वन टू टू दिया, अगर दिया तो उसको नोट डाउन करिए किसका मेरा एंट्री यहाँ हुआ, स्टॉप लॉस मेरा यहाँ हुआ, एंट्री यहाँ हुआ, स्टॉप लॉस यहाँ हुआ, टारगेट यहाँ हुआ, वो लेवल्स को नोट करिए, फिर आगे जाइए सेकंड ट्रेड के लिए। तो ऐसे आपको सौ ट्रेड या पचास ट्रेड बैक टेस्ट करने हैं। जब वो आप बैक टेस्ट कर लेंगे फिर उसको आप चेक करिए कहाँ पर कितना मिला, कहाँ कितने मिल सकते थे, कितना कंटिन्यू किया जा सकता था, क्या एक्यूरेसी निकल कर आ रहा है, क्या रिस्क रिवॉर्ड निकल कर आ रहा है, क्या प्रॉफिट निकल कर आ रहा है वहां पर, वो चीज़ें देखें। फिर उसको फॉरवर्ड टेस्टिंग में लगाएं, सेम तरीके से फॉरवर्ड टेस्ट करें, लाइव मार्केट में उसको करना स्टार्ट करें। जब लाइव मार्केट में आप पचास से सौ ट्रेड बैक टेस्ट कर लेंगे ना, तो आपको वहां पर जो मेन सीखने के लिए मिलेगा वो ये होगा कि ट्रेड में एंट्री कैसे बनानी है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाता है। जैसे जब आप इंडिकेटर वाली स्ट्रेटजीज देखते हैं तो क्या होता है, जैसे अभी मैं आपको इंडिकेटर वाला स्ट्रेटजी दिखाऊँगा तो आपको क्या होगा, प्रॉपर दिखेगा कि ये ब्रेकआउट ऐसे आ रहा है, ईएमए का ब्रेकआउट ऐसे आ रहा है। बट लाइव मार्केट में ये क्या होता है, ऐसे जाएगा, या आपका सेकंड भी सेकंड भी ये जा रहा है, ये इसने यहाँ पर छुआ, फिर जब वो एकदम से तेजी से नीचे आ गया तो ये यहाँ से नीचे आ जाएगा और ये आपको ऐसे नीचे आता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर जो आपको ब्रेकआउट दिख रहा था या जो आपको क्रॉस ओवर दिख रहा था, वो क्रॉस ओवर फिर आपको नहीं दिखेगा, फिर वो दूर दूर हो जाएँगी लाइन्स बनने के बाद, ठीक है। तो ये डिफरेंस रहता है। तो ये इसमें अब डिफरेंस जो आता है तो हमें वहाँ पर लाइव मार्केट में समझना पड़ेगा कि एंट्री कब बनेगा। जैसे यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन चल रहा है तो इसमें एंट्री कब लेना है, कब परफेक्ट एंट्री बनता है, ये समझने के लिए हमें फॉरवर्ड टेस्टिंग करनी पड़ती है। जब आप फॉरवर्ड टेस्टिंग करते हैं ना तो आपको एंट्री का आइडिया लगता है कि एंट्री कैसे लेनी है, किस पोजीशन में एंट्री करने में आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, किस टाइप के टाइम में, किस टाइम फ्रेम में एंट्री करने में आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, किस टाइमिंग में एक ब्रेकआउट अच्छा रहता है, किस टाइमिंग में एक ब्रेकडाउन अच्छा रहता है, ये चीज़ें हमें फॉरवर्ड टेस्टिंग में समझ में आती हैं। तो जब आप फॉरवर्ड टेस्टिंग करते हैं तो आपको एक ट्रेड का एंट्री का आइडिया लग जाता है कि आपको एंट्री कब लेना है, किस टाइप के सेटअप में, किस टाइम में कितना स्टॉप लॉस सही रहता है। ये चीज़ें हमें फॉरवर्ड टेस्टिंग से समझ में आती है। तो आप फॉरवर्ड टेस्टिंग करेंगे, फिर आपको उसको रियल मनी के साथ इंप्लीमेंट करना है। तो इस तरीके से पूरा एक सेटअप तैयार होता है। और जब आप एक सेटअप को तैयार कर लेते हैं तो आपका मैनेजमेंट मैंने आपको बता दिया कैसे आपको मैनेज करना है। तो जब आपका मैनेजमेंट भी क्लियर हो गया तो अब आप देखें जो मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि आपका टाइम फ्रेम क्लियर नहीं है, आपका कैपिटल क्लियर नहीं है, आपका ट्रेड कैपिटल क्लियर नहीं है, आपका सेटअप क्लियर नहीं है, आपका स्ट्राइक प्राइस क्लियर नहीं है, आपका इंडेक्स क्लियर नहीं है, और ये सारी चीज़ें अगर क्लियर नहीं है तो आप प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे। बट अब अगर आप देखें, आपका ओवरऑल कैपिटल फिक्स है, ट्रेड कैपिटल फिक्स है, उसके ऊपर रिस्क फिक्स है, उसके ऊपर आपका रिवॉर्ड फिक्स है, आपका एक सेटअप फिक्स है, सेटअप के अकॉर्डिंग ही आपका यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस फिक्स हो गया है, इंडेक्स आपने फिक्स कर लिया है, इंडेक्स सेटअप और आपका जो सेटअप है, सेटअप आप कौन सा यूज़ करने वाले हैं उसमें आपका टाइम फ्रेम भी फिक्स होगा। तो अब आपका टाइम फ्रेम भी फिक्स है, आपका ओवरऑल कैपिटल फिक्स हो गया है, आपकी सारी चीज़ें फिक्स हो गई हैं। अब बचा बस क्या है, जो आपने सेटअप देखा है उस सेटअप को आइडेंटिफाई करना। तो अब आप लाइव मार्केट में बैठ के जो आप एक मिनट में एंट्री बनाते हैं उसमें आपको सिर्फ ये देखना है कि सेटअप कब बन रहा है। जैसे ही आपका सेटअप बनेगा, आपकी सारी चीज़ें फिक्स थी, तो आपको डिसीजन लेने में सिर्फ 10 सेकंड का टाइम लगेगा कि लेना है या छोड़ना है, ठीक है। तो जैसे क्रिकेट में होता है कि वो 10 सेकंड या कुछ सेकंड, 1 2 3 सेकंड का मिलता है टाइम वहां पर कि वो बॉल आपको खेलनी है या छोड़ देनी है। सेम चीज़ मार्केट के साथ है कि लाइव मार्केट में आपको सिर्फ ये समझना है वहां पर जाने के बाद जब आप बैठे हुए हैं लाइव मार्केट में कि आपको वो ट्रेड लेना या छोड़ना है। उसके अलावा कोई और प्लानिंग नहीं होनी चाहिए कि कितना क्वांटिटी लेना है, कितना कैपिटल लगाना है, कितना कैपिटल है, कितना रिस्क लेंगे, ये चीज़ें नहीं। सिर्फ ट्रेड मेरा सेटअप बना, क्योंकि जब सेटअप बनेगा तो स्टॉप लॉस आपको पहले से पता होगा क्योंकि आपने पहले से आइडेंटिफाई किया हुआ है। आपको लाइव मार्केट में नहीं देखना। जैसे यहाँ पर जो ब्रेकआउट आया, जब मैंने इस ब्रेकआउट पर एंट्री बनाया तो मुझे पता है यहाँ पर सात आठ दस पॉइंट का ही स्टॉप लॉस लेना है, मुझे इससे ज़्यादा का स्टॉप लॉस लेना ही नहीं है। यहाँ पर जब ब्रेकडाउन आया ये, तो मुझे सात आठ पॉइंट का ही स्टॉप लॉस लेना है, इससे ज़्यादा मुझे लेना ही नहीं। अब प्रॉफिट आया, टारगेट आया, बट मेरा स्टॉप लॉस फिक्स है, मेरा टारगेट फिक्स है, ठीक है। तो सारी चीज़ें जब फिक्स होंगी ना वहाँ पर, तो आपका डिसीजन मेकिंग बहुत सही जाएगा, जिसके रीज़न से बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वही होती है कि हम डिसीजन नहीं ले पाते हैं कि लेना है कि नहीं लेना है टाइम में। उसका मेन रीज़न ये है कि आपका कुछ भी फिक्स नहीं है। तो यहाँ पर सब कुछ क्या है, आपको पहले से फिक्स कर लेना है। सब कुछ फिक्स हो जाएगा ना, आपको ईजी हो जाएगा ट्रेड करने के लिए। तो आपको एक सेटअप आइडेंटिफाई करना है और ट्रेड करना है, बहुत सिंपल है। बस इस चीज़ को आप जितना डिसिप्लिन के साथ फॉलो कर लेंगे, ईजिली आपको प्रॉफिट बनना स्टार्ट हो जाएगा कुछ टाइम के बाद, प्रैक्टिस के बाद। इसके रिलेटेड अगर कुछ और भी क्वेश्चंस अगर आपके रह जाते हैं, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जुड़कर आप मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आता है, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.